Dear ISC student 2023 के बोर्ड एग्जामिनेशन से पहले एक्ट 4 और एक्ट 5 के अलावा एक्ट 3 टेम्पेस्ट का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है उसका मैं अभी आपके साथ डिस्कशन कर ले रहा हूँ विथ थॉट। इस बात का डिस्क्लेमर लगा दूं कि सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन CISCE करती यह है कि वो इमीडिएट नेक्स्ट ईयर में अपने प्रीवियस ईयर को रिपीट नहीं करती है। इसलिए 2022 के सेमेस्टर 1 और सेमेस्टर 2 के कंपैरिजन में सेमेस्टर जो ये आ गए हैं 1 और वो कहा जा रहा है कि आपके सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन होंगे, तो इसलिए एक्ट 3 इंपॉर्टेंट है सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों? क्योंकि सेमेस्टर 2 2022 में जो क्वेश्चन आंसर पूछे गए थे सब्जेक्ट एक्ट 4 और एक्ट 5 से थे, तो इस बार एक्ट 3 को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की बात कही गई है। एक्ट 3 में 3-4 कैरेक्टर आएंगे, फर्डिनांड आएगा, मिरांडा आएगी, फिर आपको कैलिबन आएगा, एरियल आएगा, प्रोस्पेरो हल्का सा वो बैकग्राउंड या बैकड्रॉप है। तो यहाँ पर आपको इनमें से क्या देखने हैं, तो जब एक्ट 3 को देखते हैं सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, क्वेश्चन 5 मार्क्स के या एक क्वेश्चन 10 मार्क्स के बताए जाते हैं, सिक्योर है कि ये आएंगे ही आएंगे। CISCE का यही रूल कहता है, CISCE का ट्रेंड कहता है। अब यहाँ पर एक्ट 3 मतलब कि में देख लेंगे कि बैंक्वेट वाला सीन है, हार्पी वाला है या कैलिबान का है, एरियल का है, तो इनको आप देख लेंगे। फर्डिनांड का लव स्टोरी भी काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे फर्डिनांड है मिरांडा के लिए अपने लव को कन्फेस करता है और उसके बाद मिरांडा के साथ जो भी उसका फीलिंग है, इमोशन है, इसको लेकर रेफरेंस टू कंटेक्स्ट हो सकते हैं, 10 मार्कर हो सकते हैं, क्योंकि ये जो पार्ट है परपेचुअल है। उसी तरह से जब ICSE क्लास 10th में पढ़ते हैं पोर्शिया का मर्सी स्टोरी, तो इसी तरह से इसको इस बार बताया जा रहा है। फर्डिनांड जो अपना लव एक्सप्रेशन करता है, बहुत सारे उसके इमोशन एक्सप्रेस्ड है, तो इसको आप देख लेंगे। फिर कैलिबन और एरियल दोनों स्लेव हैं प्रोस्पेरो के, और दोनों स्लेव नहीं बनना चाहते हैं, तो इन दोनों के बीच में जो टसल है, और कैलिबन और एरियल दोनों लो स्टेटस वाले हैं, ये प्ले में पार्ट लिए हुए हैं, तो इन दोनों में कैलिबन को कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंस बैड कैरेक्टर के कारण दिया जाता है, एरियल को थोड़ा सा जेन्युइन कैरेक्टर माना जाता है, क्योंकि एरियल प्रोस्पेरो का डर के कारण ही स्वामी भक्त है। तो वहां पर आप देखेंगे कि कैलिबन पर कुछ पॉइंट्स आ सकते हैं या कैलिबन को लेकर, यहाँ पर कैलिबन और एरियल को लेकर कॉन्वर्सेशन भी आते हैं, क्योंकि both are slave of Prospero, लेकिन कैलिबन है अनरूली है, डिस्टर्ब्ड है, या यूं कह लीजिए कि अ काइंड ऑफ विलन है, लेकिन एरियल है काफी लॉयल है और वो एक तरह से मैनली और डेम्योर टाइप का पर्सन और माना गया है वो इसमें, तो यहाँ पर आ जाता है एक्ट 4 और 5। जी नहीं मेरे प्यारे बच्चों, एक्ट 4 और 5 से बताया जा रहा है एमसीक्यूज मोस्टली रहेंगे और आपके 10 मार्क्स के क्वेश्चन में ऑप्शन रहेंगे, ये बताया गया है। तो वहां पर एक 10 मार्कर एक्ट 3 से दे दिया जाएगा, एक 10 मार्कर 4 और 5 कोई भी दे सकता है। मैंने पहले कहा, कहा रखा है, डिस्क्लेमर लगा रखा है कि आप समरी पढ़ लीजिए, इस चैनल पर समरी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कर दिए जाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो उस समय तक देख लेने हैं एक्ट 4 और 5 के समरी को, दोनों के फ्रेमवर्क और क्वेश्चन के डिजाइन में 5 मार्क्स के क्वेश्चन में ऑप्शन नहीं मिलने जा रहा है। और मस्ट है 5 मार्क्स में देखते हैं एक्ट 4 या एक्ट 5 को, तो इसका जो क्लाइमेक्स पॉइंट है या प्रोस्पेरो का कन्वर्सेशन है या फिर उसका जो एनिमी कंट्री से आ गया है तो उसको लेकर ये जो एक्ट बन रहे हैं वहां पर है, या फाइनल सीन से एक क्वेश्चन रहने की उम्मीद है। तो बताया जा रहा है कि 5 मार्क्स या रेफरेंस टू कंटेक्स्ट या फिर एमसीक्यू, उस कंडीशन में अच्छी तरह से एक बात समझ लीजिए कि इस समय जो CISCE ने अपने प्रपोजल या लास्ट टाइम में जो हमको ये क्लू मिल रहा है और मैंने आपके साथ शेयर किया, क्योंकि उससे पहले बताने का कोई मकसद ही नहीं जब हमको श्योरिटी नहीं। स्टूडेंट को एक्ट 3 काफी इंपॉर्टेंट से पढ़ना है, एक्ट 4 एंड 5 के समरी के साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को गो थ्रू करने हैं। एक्ट 4 एंड 5 अच्छी तरह से निकालने को, क्योंकि वहां से एमसीक्यूज रहने की गुंजाइश 100% है। अब बताया जाता है जो इनमें पार्ट्स है कि एक्ट 3 के सीन 1, सीन 2 या सीन को आप अच्छी तरह से देख लेंगे। प्रोस्पेरो का कन्वर्सेशन है, मिरांडा का कन्वर्सेशन है और मिरांडा फॉरगिव करती है उसका, जैसे पोर्शिया की तरह ही उसका जो एक इनलाइटन कैरेक्टर है, डिवाइन कैरेक्टर के रूप में आया है और उसने अपने फादर को कन्विंस किया हुआ है, या प्रोस्पेरो पूरी तरह से अपने दुश्मन को क्रश कर देना चाह रहा है और उस समय जो उसका हार्ट चेंज होता है, ये पॉइंट इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस समय इन बातों को ध्यान में रखते हुए आप इसी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे, जितनी भी कोशिश मैं कर पाऊंगा। तो बने रहिए, इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के बीच में, जूनियर के बीच में शेयर करना याद रखिए, क्योंकि और मेहनत से और जोश के साथ आपके साथ जुड़ पाऊंगा।